नमस्कार, मैं हूं प्रमोद मल्लिक और आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। पाकिस्तानी मूल के कनाडाई लेखक Tarek Fateh इन दिनों भारतीय मीडिया में छाए हुए हैं। वे आपको रोज किसी न किसी चैनल पर कभी न कभी दिख ही जाएंगे। वे अपने मूल देश पाकिस्तान पर हमला करते हैं, मुसलमानों के बारे में उत्तेजक और कई बार बेबुनियाद बातें करते हैं और इसलिए वो भारत के लोगों में काफ़ी तेज़ी से लोकप्रिय हो रहे हैं। आज हम उनके कुछ ट्वीट की चर्चा करेंगे और आपको हम बताएंगे किस तरह भारतीय मुसलमानों को Tarek Fateh अपने निशाने पर रखते हैं। भारतीय मुसलमानों के बारे में अमूमन वो आपत्तिजनक बातें करते हैं और वो बातें ज़्यादातर बेबुनियाद होती हैं। ये मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। सबसे पहले हम चर्चा करते हैं शाहीन बाग की। Tarek Fateh ने एक वीडियो ट्वीट किया और उस वीडियो ट्वीट में यह बताया कि शाहीन बाग में बुर्का पहने हुई कुछ मुस्लिम महिलाएं नाच रही हैं। ये उन्होंने पहला वीडियो जो किया वो जनवरी 2020 यानी इसी महीने को किया। इसमें वो ये कह रहे हैं कि क्या मुझे ये कोई कंफर्म करेगा कि ये महिलाएं शाहीन बाग में ही नाच रही हैं। लेकिन इसका दूसरा पहलू यह है कि खुद Tarek Fateh ने अपने इसी ट्विटर हैंडल से इसी वीडियो को अगस्त 2017 में ट्वीट किया था और उसमें उन्होंने कहा था कि कुछ जब जिन्न कुछ मुस्लिम महिलाओं पर आ जाता है तो ऐसा होता है, और फिर उन्होंने वो वीडियो दिखाया था। लेकिन इससे भी दिलचस्प बात यह है कि इसके भी पहले यानी मई 2017 में Tarek Fateh ने अपने ही इसी ट्विटर हैंडल से इसी वीडियो को इसके पहले भी चलाया था, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि ये आ, मुसलमान जो हैं वो अपने आप को हंसी का पात्र बनाते हैं, ये आतंकवादी तो हैं ही, ये बेवकूफ़ भी हैं। ये कहना है Tarek Fateh का, बिल्कुल बेबुनियाद, बिल्कुल गलत बात है। उन्होंने एक वीडियो को तीन बार चलाया, तीन मकसद से चलाया और तीन डेट में चलाया। आप उनकी मंशा समझ सकते हैं। अब आप <clears throat> अगला वीडियो देखिए। ये संस्कृत के एक स्कूल में एक व्यक्ति कुछ पढ़ा रहा है, संस्कृत भाषा पढ़ा रहा है। इसको डिस्टॉर्ट किया, तस्वीर को मॉर्फ किया। जो आप पहली तस्वीर देख रहे हैं उसमें तारिक, उसमें एक ये बता रहे हैं Tarek Fateh कि ये मुल्ला जो है वो ब्लैक बोर्ड पर कोई नॉट्स एंड क्रॉसेस का खेल नहीं खेल रहा है, बल्कि ये ये साबित करने की कोशिश कर रहा है कि किस तरह इस्लाम हिंदुत्व से बढ़कर है। और उसमें उन्होंने ये बताया है कि मुसलमानों के पक्ष में हलाला है, खतना है, बुर्का है, तो तीन टिक है यानी तीन मार्क मिले हैं, जबकि हिंदुओं के पक्ष में योग है, जनेऊ है और मंगलसूत्र है, वो तीनों क्रॉस हैं, तो शून्य तीन से इस्लाम जीत गया। ये गलत है, ये मॉर्फ है। जो असली पिक्चर है वो उसके बगल में है, जो बड़ी सी पिक्चर आप देख रहे हैं। हुआ यह है कि एक व्यक्ति जो लंबी सी दाढ़ी में है वो कुछ लड़कियों को संस्कृत पढ़ा रहा है और ब्लैक बोर्ड पर वो संस्कृत में कुछ लिख रहा है। आप दोनों तस्वीरों की तुलना कीजिए और Tarek Fateh की मंशा को, उनके खेल को आप समझ जाएंगे। अब आप अगला आ, अगली चीज देखिए, ये ये तस्वीर देखिए। Tarek Fateh इसमें ये कह रहे हैं कि भारत में रमज़ान के दौरान मुसलमानों ने पाकिस्तान का झंडा फहराया। वो वीडियो आपको हम नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि वो कॉपीराइट का मामला है, लेकिन ऑल्ट न्यूज़ ने इसकी पड़ताल की और ऑल्ट न्यूज़ ने ये तीन तस्वीरें जो मैं आपको दे रहा हूँ ऑल्ट न्यूज़ की तस्वीरें हैं। उन्होंने पाया कि जो ये लोग जश्न मना रहे हैं, वो झंडा फहरा रहे हैं, वो पाकिस्तान का झंडा नहीं है, वो इस्लामिक झंडा है। आप जो पहले की दो दो झंडे हैं वो इस्लामिक झंडे हैं, उसके बगल में जो है वो पाकिस्तान का है, और उस दोनों झंडों के अंतर को आप अच्छी तरह समझ सकते हैं। और ये जो तस्वीर देख रहे हैं ये पाकिस्तानी झंडा और इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग का झंडा है। Tarek Fateh ने यहाँ क्या खेल किया देखिए। इसके बाद एक और उन्होंने वीडियो जारी किया। उस वीडियो में Tarek Fateh ये बता रहे हैं कि राजस्थान में विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की जीत होने पर लोगों ने पाकिस्तान का झंडा फहराया और अल्लाह अकबर के नारे लगाए और उसमें उन्होंने उस पाकिस्तान के झंडे को दिखाया है, जबकि यह बात बिल्कुल बेबुनियाद है क्योंकि जो झंडा फहराया गया था वो इस्लामिक झंडा था, वो पाकिस्तान का झंडा नहीं था। Tarek Fateh इसी तरह की बात करते रहते हैं। इसी तरह Tarek Fateh ने एक वीडियो ट्वीट किया जिसमें वो ये ये वीडियो देखिए, ये जो छोटा वीडियो आपका दिख रहा है ये Tarek Fateh का ओरिजिनल वीडियो है जो उन्होंने लगाया है। उसमें वो ये कह रहे हैं कि नागरिकता संशोधन कानून और NRC के खिलाफ मुसलमान किस तरह तोड़फोड़ कर रहे हैं, जिसमें वो दिखा रहे हैं कि लाल रंग की वो बस है, उसके सामने एक आदमी खड़ा है जिसकी लंबी दाढ़ी है, जिसने वो जालीदार टोपी पहन रखी है और वो सफ़ेद कुर्ता पजामा में है। वो नाम नहीं बता रहे हैं, धर्म नहीं बता रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि Tarek Fateh क्या कहना चाहते हैं, जबकि सच ये नहीं है। सच ये है, इसकी बगल की तस्वीर है वो देखिए, ये तस्वीर पुरानी है, नागरिकता कानून के पहले की है, जिसमें कुछ लोग एक बस पर किसी दूसरी वजह से हमला कर रहे हैं। उसमें आप देखेंगे कि एक युवक है, वो एक ईंट फेंक रहा है, ईंट हाथ में लिए हुए है। उसमें और भी लोग हैं जो इस तस्वीर में पूरी तरह नहीं है। तो आप देख रहे हैं कि Tarek Fateh ने पहले की घटना को किस तरह डिस्टॉर्ट किया और किस तरह उन्होंने गलत वीडियो शेयर किया। Tarek Fateh यही नहीं रुकते हैं, इसके बाद की और दिलचस्प चीज़ है। देखिए, ये जो आप देख रहे हैं पहली तस्वीर, ये Tarek Fateh ने ट्वीट किया है 24 दिसंबर 2019 को ट्वीट किया है रात के नौ बज के उनतीस मिनट पर, और इसमें वो ये लिख रहे हैं कि देखिए ये भारत में पीसफुल प्रोटेस्ट हो रहा है। वो ये बताना चाहते हैं कि नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ यह आदमी जिसकी दाढ़ी बढ़ी हुई है, चश्मा लगाए हुए है और जालीदार टोपी पहना पहने हुए है, जाहिर है Tarek Fateh कहना चाहते हैं कि वो एक धर्म विशेष का है। ये आदमी पथराव कर रहा है। सच ये नहीं है, सच उसके बगल की तस्वीर है। उसके बगल की तस्वीर ये है कि तीन साल पहले मालदह में, पश्चिम बंगाल के ही मालदह में एक डिमॉन्स्ट्रेशन हुआ था। उस डिमॉन्स्ट्रेशन में इस व्यक्ति ने पथराव किया था और इसे उसी समय समरजीत दास, ये एक ट्विटर हैंडल है, समरजीत दास ने, जो कोलकाता के रहने वाले हैं, उन्होंने 8 जनवरी 2016 को ये तस्वीर ट्वीट की थी और Tarek Fateh ने उसी वीडियो के समरजीत दास के आ, 2016 यानी 8 जनवरी 2016 की वीडियो को उठाया और उन्होंने उसे नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ होने वाले विरोध से जोड़ दिया, जो कि कोई मतलब नहीं है, बेबुनियाद है, और इसमें भी वो एक समुदाय विशेष को निशाने पर रख रहे हैं। सवाल ये उठता है, मेरा सवाल ये है कि आखिर Tarek Fateh को भारत के मुसलमानों से क्या समस्या है? वो पाकिस्तान के हैं, पाकिस्तान उन्होंने छोड़ दिया, वो कनाडा में हैं, बसे हुए हैं, अच्छी बात है, वो लिखते हैं, पढ़ते हैं, किताब के लेखक हैं, उन्हें पाकिस्तान से बहुत दिक्कत है, पाकिस्तान को हर मामले में वो अटैक करते हैं, उस पर हमला करते हैं, उनका निजी मामला, मुझे पाकिस्तान से कोई कोई मतलब नहीं, कोई इस मामले में विरोध नहीं। लेकिन भारतीय मुसलमान उनके निशाने पर क्यों हैं? वो हमेशा क्यों भारतीय मुसलमानों के बारे में इस तरह की बातें करते हैं जो उत्तेजक होती हैं, जो नफरत फैलाने वाली होती हैं, जो भारतीय मुसलमानों को गलत परिप्रेक्ष्य में पेश करने वाली होती हैं, उनकी निगेटिव इमेज को दे, देने वाली होती है। और वो भी वो ये सब काम ऐसे समय कर रहे हैं जब देश में वैसे भी नफरत का माहौल है और उस माहौल को और बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। ये थे Tarek Fateh. आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, फॉलो करें, हमारे ट्विटर अकाउंट को फॉलो करें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। देखते रहें Satya Hindi dot com.
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।